नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि कहा गया है आधा अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि यदि आपको अवतारों के बारे में और उनके जन्म लेने के बारे में यदि आपको कोई पहचान करनी है, कोई जानना है, तो आप कुछ गुणों से उनको पहचान सकते हैं। पृथ्वी पर स्वर्ग से जब भी कोई अवतार जन्म लेते हैं तो उनकी पहचान निम्न चार गुणों से की जा सकती है। पहला, उदारता पूर्वक दान देने की प्रवृत्ति। ऐसा व्यक्ति हमेशा उदारता पूर्वक दान करता ही रहता है, चाहे वो छिप कर करे, चाहे खुले में करे, चाहे कैसे भी करे। ऐसा अवतार जो लिए हुए होते हैं वो लोग हमेशा उदारता पूर्वक दान देते रहते हैं, उनकी यही प्रवृत्ति होती है तथा वो हमेशा इस प्रवृत्ति को करते रहते हैं। दूसरी उनकी पहचान है कि वो सदैव मीठी वाणी में मधुर वचन कहते हैं और हमेशा भला ही सोचते हैं और अच्छे ही शब्दों का प्रयोग करते हैं और सही तरीके से वो बताते और कहते हैं, यानी उनके बोलचाल की भाषा जो होती है बहुत ही अच्छी होती है, जिससे आप उनको पहचान सकते हैं। तीसरा वो है देवों की पूजा अर्चना करना। उनके अंदर देव देवी देवताओं की पूजा अर्चना करने का गुण होता है, वो पूजा अर्चना करते हैं या अपने समझ लीजिए इष्ट को वो ध्यान रखते हैं तथा उन्हीं की ही पूजा पाठ करते रहते हैं, जिससे आप अंदाज लगा सकते हैं कि यह व्यक्ति हो न हो कहीं ये कोई अवतार तो नहीं है। इसलिए हमेशा जो देवों की पूजा करते हुए आपको नजर आ जाए उन व्यक्ति पे आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ऐसे व्यक्ति अवतार हो सकते हैं। चौथा, वो बताते हैं कि ब्राह्मणों को भोजन वस्त्र आदि देकर के तृप्त रखना। ऐसा व्यक्ति हमेशा कुछ न कुछ भोजन वस्त्र आदि ब्राह्मणों को दान कर देता है या मंदिरों में दे आता है। ऐसा व्यक्ति देवता तुल्य होता है और वो अवतार के रूप में जन्म लिया होता है, जिसे हम कहते हैं कि पृथ्वी पर स्वर्ग से उतरा हुआ कोई अवतार है। यदि आपको जानना है तो ये चार प्रमुख बातें ऐसी हैं जिनके द्वारा उन्हें पहचाना जा सकता है। मुख्यतः अभिप्राय यह है कि दानशील, मधुरभाषी, देव पूजक और ब्राह्मणों के प्रति सेवा भाव रखने वाले व्यक्ति को ही पृथ्वी पर स्वर्ग लोक से अवतरित देव पुरुष समझना चाहिए। यही अवतारों के गुण होते हैं। यदि आपको इस संसार में अवतारों को पहचानना है, यानी भगवान को जानना है, तो उसके यही चार प्रमुख गुण होते हैं जिससे किसी अवतार को पहचाना जा सकता है। और अवतार हमेशा होते हैं, ये चाणक्य जी ने कहा है। आचार्य चाणक्य की यह बात आपको यदि अच्छी लगी हुई हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। आपने वीडियो अंत तक देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।